हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद। मैं कासिफ अंसारी उम्मीद करता हूं कि कल के all India mega mock test के लिए आप काफी एक्साइटेड होंगे, जो कि हमारा 1 नवंबर सुबह 10 बजे ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप पर अवेलेबल है। बच्चों, मैं आपसे ये बताना चाहता हूं कि आपको इस मॉक टेस्ट को बहुत सीरियसली लेना है और ये याद रखिएगा कि ये कल का जो मॉक टेस्ट है ये 8 तारीख की एक मॉक ड्रिल है। मतलब अगर कल आपने मॉक टेस्ट में अच्छा परफॉर्म किया तो आप 8 तारीख को भी अच्छा परफॉर्म करेंगे, और अगर कल आपने अच्छा परफॉर्म नहीं किया तो मुझे डर है कि 8 तारीख को भी आप अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे। तो कल भारी से भारी मात्रा में आप ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप पर सुबह 10 बजे इस मॉक टेस्ट को दें। इस मॉक टेस्ट को हमने बिल्कुल वैसे ही बनाया है जैसे सीडीएस का पैटर्न होता है, और जैसे सीडीएस का एग्जाम होता है उसी तरह से मॉक टेस्ट होगा, जिसमें 3 सेक्शंस हैं, इंग्लिश, जीएस और मैथ्स। तो इंग्लिश का सेक्शन सुबह 10 बजे से 12 बजे तक, जीएस का सेक्शन 1 बजे से 3 बजे तक और मैथ्स का सेक्शन 4 से 6 बजे के बीच होगा। और जो लोग ओटीए का तैयारी कर रहे हैं उनसे मैं ये निवेदन करूंगा कि आप मैथ्स का सेक्शन को अटेंड नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आपने मैथ्स का एक भी क्वेश्चन अटेम्प्ट किया तो हम आपका जो स्कोर है वो सीडीएस के लिए काउंट कर लेंगे। इसलिए जो लोग भी ओटीए की तैयारी कर रहे हैं वो मैथ्स का सेक्शन को अटेम्प्ट ना करें। ठीक है बेटा, जीतने वाले सभी बच्चों को हम बहुत ही एक्साइटिंग प्राइसेस देने वाले हैं। तो आपको कल क्या करना है, ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप पर आकर इस मॉक टेस्ट को देना है विदाउट फेल। याद रखिएगा, बिल्कुल वैसे ही पैटर्न है, आपका नेगेटिव मार्किंग भी होगी 0.33 की, याद रखिएगा। सो उस हिसाब से आपको इस मॉक टेस्ट को बच्चों अटेम्प्ट करना है। कल भारी से भारी मात्रा से आए और all India mega mock test को अटेंड करें। ये 8 तारीख की पूरी मॉक ड्रिल है। So see you till then, do take care of yourselves and have a nice day.
Hello everyone, very good evening to all of you. कैसे हैं आप सब? तो सभी लोग फटाफट आ जाइए भाई लाइव, ठीक है। जितने भी आपकी जनरल क्वेरीज हैं बच्चों मैथ्स की तैयारी को लेकर, ठीक है, ठीक है, वो आज हम लोग कवर करने वाले हैं। तो सभी लोग फटाफट जुड़ते जाओ। जितने लोग भी लाइव आ चुके हैं सेशन को भाई फटाफट शेयर कर दो। सबसे पहला काम, जितने लोग भी लाइव आ चुके हैं सेशन को फटाफट शेयर कर दीजिए एक बार, ठीक है, जितनी आपकी जनरल क्वेरीज हैं, ठीक है, जितनी भी चीजें आपको पूछनी होती हैं वो सब आज मैं क्वेश्चंस लिख के लाया हूं और उनके आंसर मैं आप सभी को बच्चों देने वाला हूं कि मैथ्स की तैयारी कैसे करें, अर्थमेटिक पोर्शन आपका मतलब ज्यादा इंपॉर्टेंट है या एडवांस पोर्शन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सी बुक से पढ़ें, ठीक है, ये सभी चीजों को हम लोग आज क्लियर करने वाले हैं। तो कौन कौन लाइव आ चुका है एक बार, लोकेश सिंह, रोहित, आशीष, सुधांशु, आदित्य। बाकी आप सबकी कोई जनरल क्वेरी होगी वो भी आप पोस्ट कर दीजिएगा आज मैथ्स की प्रिपरेशन को लेकर, ठीक है। ये वीडियो बना रहा हूं जिससे आपको जो प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, नई प्रिपरेशन कर रहे हैं एग्जाम के लिए, उन सभी को बेनिफिट मिले, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात बच्चों, मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस लिख रखे हैं जो आपके बार बार दिमाग में आते हैं। मेरे ख्याल से यही क्वेश्चंस होंगे, एक बार सब लोग पढ़ लेते हैं कि क्या क्या क्वेश्चंस आप लोगों के दिमाग में आते हैं जो आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। प्रिपरेशन करते हुए क्या क्या क्वेश्चन आप सोचते हो, ठीक है। सबसे पहले देखो, सबसे पहला क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिख रखा है कि topic wise weightage of CDS mathematics paper, मतलब जितने भी टॉपिक्स हैं उसमें किसका वेटेज कितना ज्यादा है, किसका वेटेज कम है, ठीक है, सबको पता है। अभी समझाऊंगा सारी बातें, अर्थमेटिक, एडवांस, कौन से टॉपिक का वेटेज ज्यादा है, किसका कम है, इन सभी के बारे में बात करने वाले। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन जो बच्चों के दिमाग में आता है, that is which book to refer for arithmetic and important chapters, मतलब अगर अर्थमेटिक की तैयारी कर रहे हैं तो कौन सी बुक हम रेफर करें, बात समझ में आई, उसमें इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से हैं उनके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं एक बार, सबको क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, which book to refer for advance mathematics, advance maths के लिए कौन सी बुक रेफर करें हम लोग, ठीक है, and important chapters, important chapters क्या हैं, ये सारे क्वेश्चन मैंने वही लिखे हैं जो आप बार बार सेशंस के दौरान या ऐसे ही ग्रुप्स वगैरह पूछते रहते हो, उन सभी को आज मैं आपका आंसर करने का प्रयास करूंगा। Most important topics to be covered before exam, ठीक है, ये चार मैंने जनरल क्वेरीज आपकी आज उठाई हुई हैं, उन सभी का मैं आंसर देने का प्रयास करूंगा। तो चीजों को आराम से पेशेंस से समझिएगा और ये बहुत ही फायदेमंद वीडियो आप सभी के लिए सीडीएस की मैथ्स प्रिपरेशन के लिए होने वाली है। I hope so clear है। तो उठाते हैं पहला क्वेश्चन, ठीक है बच्चों। पहला क्वेश्चन जो है that is क्या, topic wise weightage of CDS mathematics paper, मतलब सीडीएस जो मैथ्स का पेपर होता है उसमें किस चैप्टर का कितना वेटेज है, ठीक है। चलिए देखो ध्यान से किस चैप्टर का कितना वेटेज है उन सभी के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। एक मिनट रुकिएगा बच्चों। चलो तो देखते हैं हम लोग कि भाई यहां पर किस टॉपिक का कितना वेटेज करने का प्रयास करते हैं। एक मिनट मैं इसको हटा देता हूं, तो थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। चलिए तो देखो ध्यान से यहां पर ये बात मैंने आपको पहले ही बताई थी, दोबारा एक बार देख लेते हैं, बाकी और क्वेरीज देखेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले देखो इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या क्या है। देखो नंबर सिस्टम आपका हो गया, ज्योमेट्री हो गया, मेंसुरेशन हो गया, और क्या बताओ ट्रिगोनोमेट्री हो गया, और क्या बताओ अलजेब्रा। मतलब आप कहोगे जो एडवांस मैथ्स आपकी है, ध्यान से सुनना, जो आपकी एडवांस मैथ्स है साफ साफ दिख रहा है उनका वेटेज क्या है, अच्छा खासा है, ठीक है। ये बात सबको मैंने बहुत बार बताई है, दोबारा आप एक बार देख सकते हैं, फिर आगे हम लोग बात करने वाले हैं यहां तक, ठीक है। चलिए तो आप देखो कितने कितने वेटेज यहां पे दिखाई पड़ रहा होगा आपको, ठीक है, हम लोग ले रहे हैं, हाँ चलिए तो देखो 20 20 40 और 14 क्या हो गया, चौवन, अड़सठ सात पचहत्तर, मतलब 75 अप्रोक्सीमेटली। ये डेटा क्या बताओ, अप्रोक्सीमेटली है, लगभग 75 क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम आ रही है, एक मिनट, ठीक है, इसको मैं यहाँ से कर देता हूँ, चलिए कोई बात नहीं। तो यहाँ पर क्या बताओ, एक मिनट, हम्म, तो 75 क्वेश्चन बच्चों क्या बताओ, ये आपके सभी क्या बताओ एडवांस मैथ से आपको दिखाई पड़े 75 क्वेश्चन। बात क्लियर है, कंफर्म, ठीक है, इसको साइड कर दे थोड़ा सा, हाँ ठीक। बाकी देखो ध्यान से एक बात समझो सभी लोग, बाकी जो आपका अर्थमेटिक है, ध्यान सुनना सब, जो आपका अर्थमेटिक है उन सभी के बारे में बात करते हैं, ये सारे चैप्टर्स आपके सामने है। तो राउंड ऑफ कितना बताओ, 25 क्वेश्चन या क्या बताओ 30 क्वेश्चन आपका वेटेज है। तो सबसे पहली बात I hope सबको क्लियर हो गया, ठीक है। बाकी आपके जो भी क्वेरीज होंगे मैं अभी ले लूँगा। जो जनरल क्वेरीज बार बार आती है उनके बारे में आज बात करने वाले हैं। पहली क्वेरी आपको समझ में आ गई कि टॉपिक वाइज वेटेज क्या है, इसके बारे में पहले ही बहुत बार बात कर चुका हूं, तो इस पे ज्यादा टाइम लोग वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे, जो कि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी का। I hope ये पढ़ के सबको समझ में आ गया होगा कि ये क्वेश्चन बार बार सबके दिमाग में आता है, ठीक है। देखो ध्यान से, ये क्वेश्चन क्या है बताओ, which book to refer for advance mathematics, ठीक है। जब भी आपने देखा कि अगर 100 क्वेश्चन में से, देखो इधर टोटल क्वेश्चन कितने हैं आपके, 100 क्वेश्चन है बच्चों, 100 में से आपने देखा कि राउंड ऑफ 75 क्वेश्चन, 75 क्वेश्चन आपको सीडीएस में किसके मिलते हैं बताओ, एडवांस मैथ्स के मिलते हैं। ये बात कंफर्म है सबको, ठीक है। अब ये बात आती है कि इसको तैयारी कैसे करें, कौन सी बुक हम प्रेफर करें, कैसे तैयारी को स्टार्ट करें, जो बच्चे स्टार्ट करना चाहते हैं 2021 के लिए, ठीक है। चलिए तो देखो ध्यान से सभी लोग, सबसे पहली बात कि आपको कौन सी बुक लेनी चाहिए प्रिपरेशन करते हुए, सबसे पहली बात, ठीक है। देखो ध्यान से, मैं यहां लिखता हूं कौन सी, एडवांस मैथ्स के लिए। देखो आप क्लास तो करोगे ही करोगे, बट उससे पहले आपकी कुछ क्या बताओ जिम्मेदारी है कि आप थोड़े कंसेप्ट को अच्छे से पढ़ो, सीखो, समझो और अच्छे से। तो उसके लिए क्या चाहिए, देखो इधर मैं लिखता हूं, आप लिखेंगे नाइन्थ और क्या बताओ यहां पे टेंथ, नाइन्थ एंड टेंथ की आप क्या ले लेंगे बताओ, एनसीईआरटी, ठीक है, मार्केट में आपको मिल जाएगी। तो एनसीईआरटी की बुक क्या करेंगे, सबसे पहले नाइन टेंथ की उठाएँगे, ठीक है, जिसमें से आप क्या पढ़ेंगे बताओ, ज्योमेट्री पढ़ेंगे, मेंसुरेशन पढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा, एनसीईआरटी की जो बुक्स होती है वो काफी पतली पतली होती है, सबको पता है, तो पढ़ना भी आपके लिए बहुत आसान है, लेकिन इससे आपका कंसेप्ट बिल्डअप बहुत ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। आप सभी को पता है एनसीईआरटी में जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं वो बहुत ज्यादा नहीं होते हैं, ये बात सबको पता है, ठीक है। बट आपका जो कंसेप्ट बिल्डअप होगा, इतने अच्छे से एनसीईआरटी लिखी जाती है, क्योंकि आप देखते हो जब एनसीईआरटी के ऑथर्स में जाओगे तो कम से कम 20 से 30 जो टॉप लोग हैं वो लोग एनसीईआरटी को लिखते हैं, ठीक है बच्चों। तो इतनी आसान भाषा में लिखी होती है कि आपको पढ़ने में कभी दिक्कत नहीं होगी। सुने, अलजेब्रा को, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री को, नाइन टेंथ की बुक की बात मैं कर रहा हूं, ठीक है, अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, ज्योमेट्री और आपका मेंसुरेशन। ये क्या करना है, ये कंसेप्ट बिल्डिंग कहां से होगी आपकी? एनसीईआरटी की बुक से। कंसेप्ट आपने सीख लिया, उसमें जो छोटे छोटे क्वेश्चन है, जो आपको एक्सरसाइज दी होती है, उसमें 10 क्वेश्चन, 12 क्वेश्चन, 15 क्वेश्चन आपको मिलेंगे, उनको जरूर आप खुद से ट्राई कीजिए, ठीक है। बाकी आप क्लास तो करोगे, हम लोगों से पढ़ोगे, ठीक है, बट उससे पहले आपको क्या करना है वो सारी बातें मैं आपको समझा रहा हूं। या कोई बच्चा अगर खुद से प्रिपेयर करना चाहता है तो वो क्या करे, उसके लिए आज सारी बातें हम लोग करने वाले हैं, ठीक है बच्चों, सुनिएगा। तो नाइन्थ और टेंथ की सबसे पहले आप क्या लेंगे, एनसीईआरटी। अभी सुनते जाओ आराम से और क्या क्या आपको लेना है, अभी कहानी खत्म नहीं हुई है। फिर आप क्या करोगे, आप बेटा नाइन्थ एंड टेंथ की क्या ले लोगे, आर डी शर्मा। याद है सबको, सभी लोग बचपन में पढ़े होंगे, ठीक है। आप कहोगे सर एनसीईआरटी तो पढ़ ली, अब आर डी शर्मा क्यों ले? देखो बेटा आर डी शर्मा में क्या है, नंबर ऑफ क्वेश्चन, नई वाली बुक लेना आर डी शर्मा की जो नया एडिशन आया होगा, उसमें देखोगे आप तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस, ठीक है, आपको अच्छे खासे अच्छे लेवल के दिए गए हैं। और आप देखोगे, आपको विश्वास नहीं होगा, कई बार डिक्टो क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा, डिक्टो क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में दिखाई पड़ जाएंगे। मैं कई प्रूफ आपके इसके दे सकता हूं कि डिक्टो क्वेश्चन आपका पूछा हुआ है ज्योमेट्री का या मेंसुरेशन का। कई बार डायरेक्ट जो वहां थ्योरम प्रूफ करते थे हम लोग, उसको डायरेक्ट पूछ लिया जाता है इसके अंदर। तो बेटा एडवांस मैथ्स के लिए पहले ही आपने समझ लिया कि 100 में से तो 75 क्वेश्चन, ठीक है, सारी कहानी आपकी यहीं से बनने वाली है। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले एनसीईआरटी लोगे। पतली सी बुक होती है, पढ़ना बहुत आसान होता है, कोई आपको टेंशन नहीं। एक होता है ना कि मोटी सी बुक किसी बच्चे को दे दो, बेचारा देख के वैसे डर जाता है, समझ गए। तो एनसीईआरटी बुक अगर आप पढ़ोगे तो आपको पढ़ने में बहुत मजा आएगा। सारे टॉपिक पढ़ने नहीं है, ज्योमेट्री पढ़ना है, उससे मेंसुरेशन पढ़ना है, ट्रिगो पढ़ना है और अलजेब्रा पढ़ना है। पढ़ लिया, कंसेप्ट बिल्डअप हो गया, थोड़ा कॉन्फिडेंस आया आपके पास, बट कहानी पूरी नहीं हुई है। अब कहानी बनेगी आर डी शर्मा से। बाकी आर डी शर्मा के आप सारे क्वेश्चंस उस टॉपिक के आराम से प्रैक्टिस करने स्टार्ट किए। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आराम से आपको ये चीजें क्लियर होती जाएंगी, कंसेप्ट आपका बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। बाकी क्लास तो हम लोग पढ़ाएंगे, वहां बहुत चीजें आप सीखेंगे, ठीक है, दैट डिफरेंट थिंग। बट एक होता ना कि पीछे की मेहनत बहुत काम आती है, तो वो चीजें आप अभी से स्टार्ट कर दीजिए, दैट्स द मेन थिंग। बात वो समझ में आ रही है? तो आर डी शर्मा की बुक बता दी आपको मैंने, एनसीईआरटी बता दी, ठीक है। बाकी, बाकी जब मैं आपको क्लास पढ़ाऊंगा बच्चों, जब हम लोग क्लास पढ़ाएंगे तो बार बार समझाता हूं कि पहली क्लास से ही आप क्या बनाएंगे बताइए, उसके नोट्स, ठीक है, जो भी आपके कंसेप्ट हैं उनके क्या बनाएंगे आप, उनके आप नोट्स बनाएंगे। वो आपके एग्जाम के टाइम बहुत काम आते हैं। एग्जाम के टाइम क्या आते हैं, बहुत काम आते हैं। तो क्या सबको एडवांस मैथ्स के लिए तैयारी कैसे करनी है, क्या ये बात सबको क्लियर है? ठीक है, ये सारी बातें करने के बाद बढ़ते बढ़ते फिर आप लास्ट में क्या लगाते हो, तो प्रीवियस ईयर आप लगाएंगे, जिससे आपको समझ में आता है कि ठीक है भाई, जो हमने पढ़ा है उसमें हमें कहीं दिक्कत नहीं आ रही है, जो चीजें हमने सीखी हैं वो आराम से अप्लाई हो रही हैं। जितने लोग भी लाइव हैं एक बार फटाफट कमेंट कर दें, क्या ये बातें यहां तक क्लियर हैं?
ठीक है, सभी लोग फटाफट कमेंट कर दो कि एडवांस मैथ्स जो आप लोग बार बार पूछते हो कि तैयारी कहां से करें, कैसे करें, तो आज मैं सबके आंसर्स आप लोगों को दे रहा हूं। एक बार सभी लोग फटाफट कमेंट कर दो, क्या ये बातें यहां तक क्लियर हो गई आपको? जल्दी बोलें सभी लोग। ठीक है भाई, तो जो क्वेश्चन आपका बार बार आता है कि एडवांस मैथ्स की प्रिपरेशन कैसे करें, मैंने आपको एकदम स्टेप बाय स्टेप बता दिया। ठीक है, अगर आप खुद से प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप यहां से एनसीईआरटी और आरडी शर्मा, यहां से आप अच्छी खासी तैयारी कर सकते हैं। बट आपको एकदम श्योर शॉट सिलेक्शन चाहिए तो आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं मेरी, जहां पे आपको नोट्स बनाए जाएंगे, सारे कंसेप्ट विद प्रैक्टिस कराई जाएगी। देखो होता क्या है, देखो फैकल्टी का रोल क्या होता है, जब आप किसी चीज को पढ़ते हैं, ध्यान समझिएगा इस बात का, किसी चीज को आप खुद से पढ़ते हैं, मान लो कोई चैप्टर है उसमें 10-15 पेज है, तो आपको पढ़ने में एक दिन, दो दिन, तीन दिन लग सकते हैं, ठीक है। लेकिन फैकल्टी क्या करता है, एक अच्छा फैकल्टी क्या करता है, वो उन चीजों को आपके दिमाग में मैक्सिमम टू मैक्सिमम एक दो घंटे के अंदर एकदम सेट कर देता है। ठीक है, अगर आप खुद से तैयारी करेंगे तो नो डाउट आप कर सकते हो, कभी मना नहीं करता मैं, ठीक है। कई बच्चे ऐसे होते हैं जो सेल्फ प्रिपरेशन करके भी आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है, लेकिन टाइम आपका ज्यादा लगेगा, ये बात कंफर्म है, ठीक है, क्योंकि आपको उन चीजों को पढ़ने में, खुद अंडरस्टैंडिंग बनाने में थोड़ा टाइम वेस्ट हो जाता है। हम लोग 8-10 साल 12 साल से पढ़ा रहे हैं तो हम लोग का एक्सपीरियंस इतना ज्यादा है कि हम लोगों को पता है कि आपके दिमाग में वो चीजें कैसे आराम से सेट हो जाएंगी। I hope यहां तक क्लियर है, ठीक है। तो सबसे पहली बात कि भाई एडवांस मैथ्स के लिए तैयारी कैसे करनी है, उन सभी क्वेश्चंस मैंने आपको आंसर कर दिए हैं, जो खुद से तैयारी करना चाहते हैं या जो बैच में आना चाहते हैं, ठीक है, यहां तक बातें क्लियर है, ठीक है। तो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो आपका जनरल क्वेश्चन होता है। ये क्वेश्चन एक बार पढ़ लीजिए सभी लोग। तो क्वेश्चन ये है कि which book to refer for arithmetic and important chapters, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स क्या है, तो अभी मैं कह रहा हूं आप तैयारी करना स्टार्ट करो तो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स पे ज्यादा फोकस मत करो, ठीक है। वैसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स क्या है, वो प्रॉफिट लॉस है, जिससे बहुत क्वेश्चन आते हैं, जो अभी तक का इतिहास रहा है, ठीक है। बट यूपीएससी कई बार क्या करती है, हल्की सी बात को घुमा भी देती है, कुछ और को इंपॉर्टेंट बना देगी, ठीक है। तो आपको सब कुछ डेप्थ में करके जाना पड़ेगा, that's the main thing. आप तैयारी स्टार्ट करते हो तो उस समय इंपॉर्टेंट फोकस मत करो। मैं तो यही समझाता हूं बच्चों को कि आपके लिए हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है। हाँ, वेटेज देख के, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, वहां आप देख सकते हैं किस चैप्टर ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, उनका वेट थोड़ा ज्यादा हो जाता है, ठीक है। चलिए, लेकिन अब बात आती है कि प्रिपरेशन करने के लिए सर बुक्स बताओ पहले, ठीक है। अच्छा बताओ, सबसे पहली बात कि बच्चों 100 क्वेश्चन में से जो अभी तक का इतिहास रहा है, 25 क्वेश्चन से 30 क्वेश्चन आपको किससे मिलते हैं, अर्थमेटिक से, ठीक है। इतिहास क्या होता है, कई बार बदल भी जाता है, समझ गए ना, ठीक है। बट जो अभी तक रहा वो बातें मैंने लिख दी है, 25 से 30 क्वेश्चन अर्थमेटिक से आते हैं। बुक कौन सी लगानी है, ठीक है बेटा, अब सुन लो पहले, ठीक है। आज के बाद ये क्वेश्चन बार बार आपके दिमाग में नहीं आना चाहिए, ठीक है, जो बच्चे 2021 की तैयारी करेंगे, ठीक है, तो इस वीडियो को बार बार सब लोग देखेंगे, ध्यान रखिएगा। एडवांस मैथ्स की तैयारी कैसे करनी है मैंने समझा दिया आपको। अर्थमेटिक की कौन सी बुक इंपॉर्टेंट है, कैसे करना है, ठीक है। देखो बेटा, अरिहंत, यहां पर अर्थमेटिक की एक बुक आती है आपकी अरिहंत की, ठीक है। अच्छा एक बात और ध्यान रखेंगे जो मैंने आपको समझाया पिछला वाला, ठीक है, एडवांस मैथ्स में इतना फोकस मैं क्यों करा रहा हूं, बेसिक से तैयार कर रहा हूं बेटा। इसका जो लेवल आता है, इसका लेवल आता है, मैंने एक वीडियो आपको समझाया भी था कि इसका लेवल आता है मॉडरेट टू क्या बताओ difficult. Moderate to difficult question वही बच्चा लगा सकता है जिसका कंसेप्ट अच्छा खासा क्या हो, स्ट्रांग हो, ठीक है। इसमें छोटी मोटी बात से काम नहीं चलता है, खासकर यूपीएससी लेवल, सीडीएस लेवल पे, ठीक है। यहां लेवल होता है मॉडरेट टू डिफिकल्ट। जब तक आपको एकदम डेप्थ में चीजें नहीं पता होंगी, एकदम खतरनाक तरीके से आप तैयार नहीं होगे, मजा नहीं आने वाला भाई, ठीक है। आ जाओ, तो हम लोग बात कर रहे थे यहां पर। अब यहां पर लेवल क्या है, यहां इतना लेवल है आपका इजी, ठीक है, इजी टू क्या बताओ मॉडरेट। मॉडरेट हम लोग कहने के लिए लिख देते हैं, बट मैक्सिमम क्वेश्चन इजी ही आते हैं, ठीक है। तो देखो अरिहंत की आप क्या करोगे, अरिहंत की आप बुक ले सकते हो अर्थमेटिक की। मार्केट में जाओगे अरिहंत अर्थमेटिक करके एक बुक आती है, उसको आप लगा सकते हो, उसके चैप्टर्स उसमें कंसेप्ट भी दिया हुआ है, ठीक है। बाकी वहां से क्वेश्चन, मतलब हर चैप्टर में आप 50-60 क्वेश्चन देख सकते हो, उनको आराम से प्रैक्टिस कर लो, दैट्स मोर देन एनफ। लेकिन अगर आप चाहते हो एकदम सेफ साइड होके जाना है, एकदम सेफ साइड, ठीक है बेटा, तो एक बुक आती है कैट की, ठीक है, एक बुक आती है कैट की, ये आती है सर्वेश कुमार की, ठीक है, सर्वेश कुमार की बुक आती है, ठीक है। इसमें सारे टॉपिक हैं, अर्थमेटिक के भी हैं, एडवांस के हैं, ठीक है। लेकिन ध्यान रखें बच्चों, इसमें क्या होता है, जब आप कैट की तैयारी करते हो तो मैक्सिमम चैप्टर्स में, हर चैप्टर में नहीं, मैक्सिमम चैप्टर में एल वन मिलेगा आपको, एल टू मिलेगा, और क्या बताओ एल थ्री मिलेगा, समझते हो? L one, L two, L three मतलब क्या होता है, level one, level two, level three. देखो अगर आप सीडीएस की तैयारी कर रहे हो, अगर कैट की कर रहे होते तो मैं कहता आप सब कुछ लगाओ, कुछ छोड़ना नहीं है, ठीक है। बट अगर आप सीडीएस तैयारी कर रहे हो तो आप एल थ्री को छोड़ सकते हो। आप कहोगे क्यों छोड़ सकते हो, क्योंकि वहां पे क्वेश्चन क्या होते हैं, लेंदी होते हैं, मतलब खूब बड़ा बड़ा पैराग्राफ टाइप क्वेश्चन लिखा होगा, उससे दो तीन क्वेश्चन पूछ लेंगे या उससे एक ही क्वेश्चन पूछ लेंगे, तो ऐसा जो पैटर्न होता है वो सीडीएस में नहीं आता है। तो लेवल वन, लेवल टू आप जरूर ट्राई करें, ठीक है। तो अर्थमेटिक के लिए मैंने बोल दिया आपसे, या तो अरिहंत की आप अर्थमेटिक की बुक ले सकते हैं, अरिहंत पब्लिकेशन की, या बच्चों आप कैट की सर्वेश कुमार की बुक आती है, मार्केट अवेलेबल है, ठीक है। लेवल वन, लेवल टू आप वहां से ट्राई कर सकते हैं, ठीक है भाई। सबको बात समझ में आ रही है यहां तक क्लियर? सभी लोग अर्थमेटिक के लिए क्या चीजें क्लियर है एक बार कमेंट कर दो। मिस्टर चौहान बेटा बिल्कुल बाइलिंगुअल होगी, उसकी टेंशन मत लीजिए आप, ठीक है भाई। <laughs> अनूप सही है, सही है, आ, ठीक है। ठाकुर बिल्कुल, आस अग्रवाल भी ठीक है आपके लिए, अर्थमेटिक के लिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहां तक बातें क्लियर हैं, कंफर्म? चलो आगे बढ़ते हैं। अब लास्ट क्वेश्चन जो आप लोग मोस्टली पूछते हो, most important topics to be covered before exam, ठीक है। अब देखो आपने पढ़ तो सब कुछ लिया, लेकिन एग्जाम से पहले कौन से टॉपिक हैं जिन पे एग्जाम से पहले, मतलब दिमाग में देखो क्या होता है, जब गोल एकदम क्लियर होता है तो आप फर्स्ट डे से ही उस पर ज्यादा फोकस करके रखते हो, क्योंकि क्या करना है आपको, लेबोरियस नहीं बहुत ज्यादा करना है, स्मार्ट पढ़ना है। किससे क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, किसका वेटेज ज्यादा है, कौन सी चीज बार बार पूछी जा रही है, तो उस पर फोकस होके जाओगे तो आपका जो एफर्ट होता है, ठीक है, वो कहते हैं लेस एफर्ट मोर गेन, उस टाइप चीजें आपको समझ में आती है, ठीक है। तो मैंने आपको पहले बता दिया कि जिनका वेटेज ज्यादा है वो चैप्टर आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। वो चैप्टर क्या क्या है मैं दोबारा एक बार लिख भी देता हूं, ठीक है। एक वीडियो मैंने और समझाया था, मैं दोबारा एक बार सारे टॉपिक लेता हूं जो आपके लिए पहले दिन से ही दिमाग में होना चाहिए कि भाई ये टॉपिक तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको हमको फोकस करके चलना ही चलना है, ठीक है। तो एक हो गया नंबर सिस्टम, दूसरा क्या हो गया बताओ, ज्योमेट्री में लिख दे रहा हूं एक बार सारे टॉपिक्स, ठीक है, ज्योमेट्री। फिर आपके मैं क्वेरीज ले लूंगा अगर कुछ और क्वेरीज आपको आता है। जो मुझे आज तक मोस्टली क्वेरीज मिलती है वो मैंने सारी डील कर ली कि अर्थमेटिक बुक कौन सी है सर, इसकी बता दीजिए। तो मेंसुरेशन क्या बताओ, इसमें दो होते हैं, two D and three D, सबको पता है, ठीक है। और बच्चों उसके बाद क्या आता है आपका ट्रिगोनोमेट्री, मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिगोनोमेट्री, ठीक है। और लास्ट में आपकी अलजेब्रा, ये एडवांस तो मैं बता दिया था पहले ही, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, नोट कर लो अगर नोट करना आपको। और लास्ट में आपका क्या बताओ, अर्थमेटिक का आता है टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस, इससे हर बार चार पांच क्वेश्चन मिल जाते हैं। और एक आपका प्रॉफिट एंड लॉस। वैसे इंपॉर्टेंट तो सारे हैं, बट जिससे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है बच्चों। तो इन टॉपिक से जो आज तक का इतिहास रहा है, हिस्ट्री रहा है, सौ क्वेश्चन में से आप मान लो round off seventy to eighty question आपको इन्हीं टॉपिक से ही मिल जाते हैं सौ में से, ठीक है बच्चों। सभी लोग फटाफट एक बार कमेंट कर दें, अगर आपकी और भी कोई क्वेरी है तो एक बार सभी लोग फटाफट कमेंट कर दें, मैं उसका भी रिप्लाई आपको कर दूंगा, ठीक है बच्चों। ठीक है, बाकी आप सबको बता दूं बच्चों मैं, हाँ बाकी चलिए ये सारे टॉपिक मैंने लिख दिए हैं। बाकी जो बच्चे तैयारी करना चाह रहे हैं इस बार सीडीएस की 2021 के लिए, ठीक है, CDS 2000 क्या बताओ 21, ठीक है। तो अगर तैयारी करना चाह रहे हो, अगर आप बैच में पढ़ना चाह रहे हो, मैंने सेल्फ प्रिपरेशन बता दिया आपको, आप सेल्फ भी कर सकते हो, बट आप चाहते हो कि हम सबसे पढ़ें, जल्दी से जल्दी सिलेक्शन हो जाए आपका, तो आपके बच्चों 11 नवंबर से, 11 नवंबर से एक बिल्कुल नया बैच आ रहा है। जो बच्चे सीडीएस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी आ रहा है, और जो बच्चे ओटीए की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी आ रहा है, ठीक है। जो सीडीएस की फीस है बच्चों, सीडीएस की जो फीस है वो है टू ट्रिपल नाइन, ठीक है। और जो ओटीए की फीस है, ठीक है बच्चों, that is two four double nine. But ये क्या है, ये एक्चुअल फीस है, ठीक है। आज क्या है, आज है थर्टी फर्स्ट, क्या बताओ, अक्टूबर।
आज मिड नाइट तक आप सभी के लिए एक ऑफर है, मैं बार बता रहा था आप लोगों को, ठीक है, मिड नाइट तक सभी के लिए एक ऑफर है कि अगर आप यहाँ पे आज मिड नाइट तक लेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, 500 का डिस्काउंट, और यहाँ भी 500 का डिस्काउंट हो रहा है, ठीक है। फैकल्टीज आप डिफेंस में सोच सकते हैं, जिसका भी आप टॉप में नाम लीजिए फैकल्टीज आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं इस बैच में, ठीक है। मैथ्स मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, इंग्लिश आपको आपके चहेते अमित सर पढ़ाने वाले हैं, और जीएस की तो आप पूछो मत, एक से एक धुरंधर लोग पढ़ाने वाले हैं आपको। कासिफ सर आपके चहेते, ठीक है, अभिषेक सर, जुबेर एहसानी सर और आपके रोशन सर, ये सब लोग मिलके पूरा जीएस आपका कवर करने वाले हैं। तो अगर आपको एडमिशन लेना है तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर आज मिड नाइट तक जल्दी से जल्दी एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि उसके बाद डिस्काउंट खत्म हो जाएगा, बाद में आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, तब भी आप ले सकते हैं। 11 नवंबर से 2021 के लिए बैच आ रहा है सीडीएस और ओटीए वालों के लिए, ठीक बच्चों। बाकी अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप फटाफट एक बार पूछ लीजिए, मैं क्वेरी आपकी डील कर लेता हूं, ठीक है। चलिए प्रशांत बेटा, 8 नवंबर के लिए मैंने बात कर ली है कल ही, ठीक है। Thakur T S sir, play store में ऑनलाइन वेंचर का ऐप डाउनलोड नहीं हो रहा। नहीं बेटा, वो 2-3 हज़ार डाउनलोड हो चुके हैं तो आराम से हो रहा है, उसको आप चेक कीजिए। ये आपका आरोप बेबुनियाद है, ठीक है। चलिए विवेक राणा सर, मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, आज तक जितने ऑनलाइन टीचर से इंटरेक्ट हुआ, थैंक यू बेटा, थैंक यू, ठीक है। आ, नीरज सर, क्लास कब से स्टार्ट होगी बेटा, मैं बता दिया 11 नवंबर से बैच आ रहा है। आज डिस्काउंट वाला जो फीस है उसकी लास्ट डेट है मिडनाइट तक, ठीक है। आज तो कई बच्चे पेमेंट कर रहे हैं फटाफट, तो अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो आप आज ले सकते हो, वरना ग्यारह तक आप आराम से ले लोगे। ग्यारह तक लोगे तो ये आपकी एक्चुअल फीस पड़ेगी, और फीस बहुत ही नॉमिनल है, डिस्काउंट नहीं लोगे तब भी बहुत नॉमिनल है। तो अगर आप पैसे वाले आदमी हो तो आराम से बाद में लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपकी क्लासेस में क्या स्ट्रेटजी होगी सर? ग्यारह नवंबर से मैंने इंडेक्स और शेड्यूल तो देख लिया है, ठीक है। तो सचिन बेटा जब क्लास में मिलेंगे सारी बातें फर्स्ट डे आपको समझाएंगे हम, वो क्लास की बात है, ठीक है। जितने बेटा आठ नवंबर के लिए मैंने कल वीडियो लिया था उस जरूर देखें आप एक बार, ठीक है। अनूप सर, वीडियो फ्री रहेंगी या नहीं, प्लीज रिस्पॉन्ड सर। बेटा कौन सी वीडियो की आप बात कर रहे हैं जो फ्री रहेंगी? जो यूट्यूब पे रहेंगी वो तो फ्री रहेंगी रहेंगी, ठीक है। बट जो ऐप के अंदर चलेंगी आपके पेड बैचेस, वो क्या है बताओ। पहली बात तो फीस बहुत नॉमिनल है, वो ना के बराबर मानो, ठीक है। आप देखते हो ऑफलाइन में लोग अट्ठारह हज़ार बीस हज़ार तक चार्ज कर रहे हैं, ऑनलाइन में इवन, ठीक है, मैं नाम नहीं लूंगा, मैंने ऐसी कंपनी में काम किया जहां बारह बारह हज़ार आठ आठ हज़ार रुपये चार्ज किए जाते हैं, ठीक है। और बच्चों ने हम हम लोगों से पढ़ने के लिए वो चार्ज दिए भी हैं, ठीक है। चलिए, बट यहाँ बहुत ही नॉमिनल फीस, ये हम लोग का स्टार्टअप है, मैं अमित सर, काशी सर, सब लोगों ने मिलकर स्टार्ट किया है तो आप लोगों के लिए, तो फीस बहुत ही कम रखा गया है जिससे एटलीस्ट जो हम लोग कॉस्ट है वो निकल जाए, ठीक है। बस चलिए बच्चों, कौशल कह रहे हैं एक बुक को कितना टाइम दिया जाना चाहिए? जब तक आप सारे क्वेश्चन उसके मत निकाल लो उतना टाइम दिया जाना चाहिए, सारे क्वेश्चन निकालिए। जितेंद्र सिंह कह रहे हैं ओल्ड स्टूडेंट्स के लिए, जो बच्चे हम लोगों का कोड यूज करके अनअकैडमी में पढ़ रहे थे उनको तो फ्री में हम लोगों ने बैच दे दिया है, बस हमारा कोड शो करेंगे कि हमने कोड यूज किया था, वो फ्री में पढ़ सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर कोई बच्चा और कहीं पहले पढ़ा हुआ है तो आज देखो आपके लिए डिस्काउंट आज है भाई, एकदम सही टाइम पे आप आए हो, ठीक है। 500 का डिस्काउंट तो आपको दिया ही जा रहा है, फीस बहुत ही कम है, ठीक है भाई। चलिए, so bye bye, take care. I hope चीजें आपको यहां तक क्लियर हो चुकी होंगी, सबको यहां तक बातें क्लियर हो गई। एक बार सभी लोग यस सर लिख दो। I hope मैंने जो जनरल क्वेरीज थी इस वीडियो में कवर कर दी। बाकी आपकी अगर कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, उसकी मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है बच्चों। So bye bye, take care, जय हिंद।
हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद। मैं कासिफ अंसारी उम्मीद करता हूं कि कल के all India mega mock test के लिए आप काफी एक्साइटेड होंगे, जो कि हमारा 1 नवंबर सुबह 10 बजे ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप पर अवेलेबल है। बच्चों, मैं आपसे ये बताना चाहता हूं कि आपको इस मॉक टेस्ट को बहुत सीरियसली लेना है और ये याद रखिएगा कि ये कल का जो मॉक टेस्ट है ये 8 तारीख की एक मॉक ड्रिल है। मतलब अगर कल आपने मॉक टेस्ट में अच्छा परफॉर्म किया तो आप 8 तारीख को भी अच्छा परफॉर्म करेंगे, और अगर कल आपने अच्छा परफॉर्म नहीं किया तो मुझे डर है कि 8 तारीख को भी आप अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे। तो कल भारी से भारी मात्रा में आप ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप पर सुबह 10 बजे इस मॉक टेस्ट को दें। इस मॉक टेस्ट को हमने बिल्कुल वैसे ही बनाया है जैसे सीडीएस का पैटर्न होता है, और जैसे सीडीएस का एग्जाम होता है उसी तरह से मॉक टेस्ट होगा, जिसमें 3 सेक्शंस हैं, इंग्लिश, जीएस और मैथ्स। तो इंग्लिश का सेक्शन सुबह 10 बजे से 12 बजे तक, जीएस का सेक्शन 1 बजे से 3 बजे तक और मैथ्स का सेक्शन 4 से 6 बजे के बीच होगा। और जो लोग ओटीए का तैयारी कर रहे हैं उनसे मैं ये निवेदन करूंगा कि आप मैथ्स का सेक्शन को अटेंड नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आपने मैथ्स का एक भी क्वेश्चन अटेम्प्ट किया तो हम आपका जो स्कोर है वो सीडीएस के लिए काउंट कर लेंगे। इसलिए जो लोग भी ओटीए की तैयारी कर रहे हैं वो मैथ्स का सेक्शन को अटेम्प्ट ना करें, ठीक है बेटा। जीतने वाले सभी बच्चों को हम बहुत ही एक्साइटिंग प्राइसेस देने वाले हैं। तो आपको कल क्या करना है, ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप पर आकर इस मॉक टेस्ट को देना है विदाउट फेल। याद रखिएगा बिल्कुल वैसे ही पैटर्न है, आपका नेगेटिव मार्किंग भी होगी 0.33 की, याद रखिएगा। सो उस हिसाब से आपको इस मॉक टेस्ट को बच्चों अटेम्प्ट करना है। कल भारी से भारी मात्रा से आए और all India mega mock test को अटेंड करें। ये 8 तारीख की पूरी मॉक ड्रिल है। So see you, till then do take care of yourselves and have a nice day.